हेलो गाइस, तो कैसे हो? मैं लेके आ गया The Martial Arts Emperor की न्यू एपिसोड नंबर थर्टीन को लेके। तो गाइस, जैसे कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था, लीकिंग और मिस होंग्यू इजुमो सिटी में जाने के लिए निकल गया था और थोड़ी दूर आने के बाद हमें दिखाया गया था कि उन दोनों के पीछे से लिबुची नाम का एक बंदा दौड़ते दौड़ते आने लगता है और जल्दबाजी के चक्कर में लीकिंग के सामने धड़ाम से आके गिर जाता है। अब आगे तो गाइस, इस एपिसोड की शुरुआत होता है और हमें दिखाया जाता है लिबुची को, जो कि लीकिंग को अपने सामने देख के कहता है, कज़न ब्रदर लीकिंग, मैंने आपके बारे में जैसा सोचा था आप वैसे ही देखते हो। और लीकिंग कहता है, हाँ मैं तो अच्छा ही हूँ, पर तुम्हारे हालत सही नहीं है, पहले तुम सही से खड़े हो तब जाके मुझसे बातें करना, पर मुझे नहीं लगता है कि तुम मेरे कोई रिलेटिव हो, क्योंकि मैं तुम्हें आज से पहले कभी नहीं देखा है। तभी लीबुची ठीक से खड़े होके कहता है, हम दोनों के बीच में क्लोज कनेक्शन नहीं है तो क्या हुआ, हम लोग सेम फैमिली से है, बस मेरे लिए यही बड़ी बात है। और कज़न ब्रदर लीकिंग, तुम जब से वांगडोंग को हराया है तब से लेके मैं तुम्हारा सबसे बड़ा फैन हूँ। मुझे आशा है कि ब्रदर लीकिंग तुम मुझे एक चांस दोगे मार्शल आर्ट सिखाने के लिए। जो सुन के लीकिंग लिबुची के मुंह पे ना बोल के पीछे मुड़ के जाने लगता है और लिबुची भी लीकिंग के पीछे आते हुए कहता है, कज़न ब्रदर लीकिंग प्लीज मुझे भी आपके साथ ले जाइए ना, मैं आपके लिए सब कुछ कर सकता हूँ, आप चाहे तो मैं आपके कपड़े धोने से लेके खाना पकाने तक मैं आपका हर काम अच्छे से कर सकता हूँ। तभी मिस होंग्यू लीकिंग से कहती है, ब्रदर लीकिंग, लिबुची इतने दूर तक आ गया है, मुझे नहीं लगता है कि उसे अब वापस भेज देना अच्छा होगा। और तभी हमें दिखाया जाता है लिबुची आके लीकिंग के पैर जोर से पकड़ लेता है और कहता है, कज़न ब्रदर लीकिंग, मुझे भी आपके साथ ले जाइए ना, ठीक है, अगर मैंने आपको बहुत ही ज्यादा परेशान किया तो फिर तभी के तभी आप मुझे निकल देना, क्यों, ठीक है ना। और लीकिंग कहता है, अरे यार पहले तू मेरा पैर तो छोड़, हाँ ठीक है तू रह सकता है हमारे साथ। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि इन तीनों के इस जर्नी में कभी बारिश तो कभी कोई बीस्ट या फिर कोई मधुमक्खियां पीछे पड़ता है, पर ये तीनों सभी चीजों को पीछे छोड़ के मस्ती मजाक करते हुए अपने जर्नी करने लगता है। और शाम होने के बाद हमें दिखाया जाता है एक अच्छी जगह पे रुक के लीकिंग टेंट लगाने लगता है। तभी मिस होंग्यू कहती है, ब्रदर लीकिंग मुझे नहाने जाना है। और लीकिंग कहता है, हाँ तुम जाओ, पर रात होने से पहले तुम वापस आ जाना। और मिस होंग्यू ठीक है बोल के चली जाती है। और इसके बाद सीन शिफ्ट होता है रात में, जहां पे लीकिंग आग जलाते हुए अपने मन में कहने लगता है, इतने देर हो गया पर अभी तक तो होंग्यू वापस नहीं लौटा है, ठीक है मैं ही जाके देखता हूँ कि वो अभी तक वापस क्यों नहीं आई है। और तभी लीकिंग जंगल के अंदर जाने लगता है और तभी उसे किसी के रोने की आवाज सुनाई देता है और लीकिंग उस रोने की आवाज को ध्यान से सुन के कहता है, अरे नहीं, ये तो होंग्यू के रोने के आवाज है, लगता है होंग्यू किसी मुसीबत पे पड़ी है। और इसके बाद हमें मिस होंग्यू के तरफ का सीन दिखाया जाता है जहां पे मिस होंग्यू नंगी होके नहा रही होती है और तभी उसके सामने एक ऑक्टोपस जैसा दिखने वाला बीस्ट अपीयर होता है जो देख के मिस होंग्यू रोने लगती है। और तभी मिस होंग्यू को वो बीस्ट अपने टेंटिकल से पकड़ लेता है और तभी लिकिंग भी यहाँ पे आ जाता है और होंग्यू को कहता है, होंग्यू तुम चिंता मत करो, मैं अभी कुछ करता हूँ। और मिस होंग्यू लिकिंग को देख के कहती है, ब्रदर लिकिंग फाइनली आप आ ही गए। और तभी लिकिंग उस बीस्ट के टेंटिकल्स में अपने एक शॉट से बहुत ही सारा स्लैश लगाता है, जिस वजह से उस बीस्ट के सारे टेंटिकल्स छोटे छोटे पीसेस हो जाता है। और इसी के साथ मिस होंग्यू उस बीस्ट के चंगुल से छुटके नीचे गिरने लगता है और तभी लिकिंग मिस होंग्यू को ठीक से कैच कर लेता है और पानी से दूर एक साइड पे ले आके कहता है, होंग्यू तुम क्या ठीक हो? और मिस होंग्यू कहती है, ब्रदर लिकिंग तुम पहले अपने नजरों को मेरे से दूर करो और मेरे तरफ अभी मत देखना। और लेकिन तभी अपने आंखें दूसरी तरफ कर लेता है और होंग्यू झोपड़ियों में चली जाती है अपने कपड़े पहनने के लिए। इसके बाद हमें फिर से पानी में उस ऑक्टोपस वाली बीस्ट को दिखाया जाता है जो कि चोरी चुपके से अपने एक टेंटिकल से लिकिंग के पैर पकड़ के पानी में ले आता है। और तभी लिकिंग अपने शॉट निकल के पानी में एक टोर्नेडो हेरिकेन अटैक करता है, जिसके चपेट में आके वो बीस्ट टुकड़े टुकड़े होके पूरी तरह से निपट जाता है। और लेकिन मिस होंग्यू के पास आके कहता है, होंग्यू तुम्हें कोई चोटें तो नहीं लगी है ना? और मिस होंग्यू कहती है, मुझे नहीं, मुझे तो नहीं लगी है। और तभी लिबुची उस बीस्ट के डेड बॉडी देख के खुश होते हुए कहता है, अरे ये तो कितना बड़ा है ऑक्टोपस, रात के डिनर का बंदोबस्त तो हो ही गया। और इसके बाद हमें सुबह सुबह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे मिस होंग्यू और लिबुची सो रहा होता है, पर लेकिन कल्टीवेशन करते हुए अपने मन में कहने लगता है, इतना जर्नी करने के बाद मुझे अब जितना भी एक्सपीरियंस मिला है इससे आप मुझे लग रहा है कि पेईवन स्टेज के फर्स्ट लेवल की बॉटल नेक बहुत ही ढीली हो गई है। स्वांटियन सेक्ट के सिलेक्शन वाली कंपटीशन में लगता नहीं कि कोई मुझे पास होने से रोक पाएगा। और लेकिन जब यही सब अपने मन में सोच ही रहा होता है कि तभी हमें कुछ लुटेरों को दिखाया जाता है जो सभी लेकिन के तरफ ही बढ़ रहा होता है। और उन लोगों में से एक बंदा कहता है, मुझे आशा है कि ये लोग बहुत ही ज्यादा अमीर होगा जिससे हमें इन लोगों को लूटने में मजा आ पाए। इसके बाद हमें उन लोगों के लीडर जो कि क्यूआई कल्टीवेशन स्टेज के टेंथ लेवल में होता है वो लिकिंग के पास आके लिकिंग को कहता है, ये सारे के सारे इलाका मेरे अंडर में आता है, अगर तुम लोग जीना चाहते हो तो तुम लोगों के पास जो कुछ भी है वो सारे चीजें हमें सौंप दो। तभी लिबुची नींद से जाग के थोड़ा डरते हुए लिकिंग को कहता है, कसम ब्रदर लिकिंग, ये सभी लोग कौन हैं?
तभी हम देखते हैं कि मिस होंग्यू भी नींद से जाग जाती है, जिसे देख के उन लुटेरों के लीडर कहता है, ओहो क्या तुम लोगों के साथ एक लड़की भी है? ठीक है, हम लोग एक छोटी सी डील करते हैं, अगर तुम लोग अपना सलामती चाहते हो तो हमें इस लड़की को सौंप दो, तो मैं तुम दोनों को यहाँ से आसानी के साथ जाने दूंगा। तभी वो लीडर ठड़कियों जैसा अपना मुंह बना के मिस होंग्यू को कहता है, छोटी लड़की, एक अच्छी लड़की बनकर हमारे साथ चलो, मैं वादा करता हूँ कि मैं तुम्हें हर दिन बहुत ही ज्यादा मजा दूंगा। ये बोल के ही वो लीडर मिस होंग्यू के तरफ अपना हाथ बढ़ाने लगता है, जो देख के मिस होंग्यू उस लीडर के ऊपर अपने शॉट से अटैक कर देता है। और वो लीडर थोड़ा पीछे आने के बाद मिस होंग्यू को गुस्से में कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे ऊपर अटैक करने की, डेमोन के बच्ची, तुम तो सच में मरना ही डिसर्व करते हो। ये बोल के वो लीडर तुरंत मिस होंग्यू के ऊपर अटैक करने के लिए आने लगता है कि तभी लेकिन मिस होंग्यू के सामने आके उस लीडर के अटैक रोक के कहता है, तुम्हारे कहने के मुताबिक होंग्यू मरना डिसर्व करता है, पर मेरे देखने के मुताबिक तो तुम्हें जल्द से जल्द मर जाना चाहिए। ये बोल के लेकिन तुरंत उस लीडर के हाथ के हड्डियां तोड़ देता है, जिससे वो लीडर दर्द के मारे जोर जोर से चिल्लाने लगता है। और पीछे आने के बाद वो लीडर अपने सभी लोगों को लिकिंग और मिस होंग्यू को मारने का ऑर्डर दे देता है, जो देख के लिकिंग तुरंत लिबुची को अपने एक हाथों से उठा के झोपड़ियों में फेंक देता है और कहता है, लिबुची तुम वहीं पे छुपे रहो और होंग्यू तुम इन लुटेरों के खिलाफ ध्यान से फाइट करना। और मिस होंग्यू भी कहती है, ब्रदर लिकिंग तुम भी अपना ध्यान रखना। और इसी के साथ इन लोगों में फाइट स्टार्ट हो जाता है और हम देखते हैं कि वो लीडर लिकिंग के ऊपर अपने शॉट से अटैक करते हुए कहता है, आज हम दिखाएंगे कि हमारे इस गैंग के हर मेंबर क्या-क्या कर सकता है। और लिकिंग भी उस लीडर के अटैक और तभी हमें दिखाया जाता है मिस होंग्यू भी कुछ लुटेरों के साथ फाइट कर रहा होता है और वो अपने वाटर एरोशन शॉट टेक्निक से कुछ लुटेरों को मार के दूर फेंक देती है कि तभी एक बंदा पीछे से मिस होंग्यू के ऊपर अटैक करने ही वाला होता है कि तभी लेकिन उस बंदे को एक पत्थर से मार के दूर कर देता है। और तभी हमें लिकिंग को दिखाया जाता है जो कि उस लीडर को एक जबरदस्त लात मार के दूर फेंक देता है, जो कि दूर जाके ठीक लिबुची के सामने आके गिरता है। और उस लीडर को अपने सामने देख के लिबुची घबराते हुए कहता है, अरे नहीं, मैं तो डिस्कवर हो गया, मम्मी रे कोई तो मुझे इस गंदी सी बीच से बचाओ। ये बोल के लिबुची उस लीडर से बहुत ही ज्यादा डरते हुए भागने लगता है, जिससे उसके पैर में चोटें लग जाता है। और वो उसी तरह से भागते हुए कहने लगता है, कासिम दादा लिकिंग प्लीज मेरी मदद करो। और हमें दिखाया जाता है वो लीडर लिबुची के पीछे आते हुए कहता है, कुछ लोग मेरे साथ आओ, पहले हम इस मोटे को पकड़ते हैं, इसके बाद उन दोनों को देख लेंगे। और हम देखते हैं लिबुची के आवाज सुन के लिकिंग उसे बचाने के लिए जाने लगता है।
और तभी सीन शिफ्ट होता है मिस होंग्यू की तरफ, जहाँ पे हम देखते हैं कुछ लुटेरे मिलके मिस होंग्यू को घेर लेता है और तभी पीछे से एक बंदा होंग्यू की तरफ अपने एक कुल्हाड़ी फेंक के मारता है, जो आते हुए देख के मिस होंग्यू बहुत ही ज्यादा घबराने लगती है कि तभी कोई अपने अटैक से उस कुल्हाड़ी को दूर कर देता है और बहुत सारे स्लैश मार के मिस होंग्यू के आसपास के सभी लुटेरों को जान से मार देता है। और तभी हमें उसे दिखाया जाता है जो कि एक लड़की होती है और उसे देख के मिस होंग्यू कहती है, सिस्टर तुम कौन हो? और तभी सीन शिफ्ट होता है लुटेरों की लीडर की तरफ, जहाँ पे हम देखते हैं वो अपने साथियों को मरते हुए देखकर वो अपने बचे हुए सभी साथियों को कहता है, चलो सब लोग यहाँ से भागो, हम लोग इन सभी से जीत नहीं पाएंगे। और ये बोल के वो भी भागने लगता है अपने दो साथियों के साथ। और हम देखते हैं कि लेकिन भी उस लीडर को पकड़ने के लिए पीछा करने लगता है कि तभी पीछे से तीन अटैक आके उन तीनों को लग जाता है, जो लगने की वजह से वो तीनों वहीं पर ही घायल होके गिर जाता है, जो देख के लेकिन हैरान हो जाता है और पीछे मुड़कर देखता है कि वो कौन है जो एक काम किया है। और हम देखते हैं एक करने वाला और कोई नहीं, ये वही लड़की होती है जिसने मिस सोंग्यू के जान बचाया है। तो गाइस इसी के साथ हमारा ये एपिसोड यहीं पर ही खत्म होता है। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।